अनुग्रह लघु मनन में आप सबका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। मित्र, आज हम विचार करेंगे प्रार्थना के प्रभाव पर। यानी आज हम विचार ये करेंगे कि वचन के अनुसार कैसी प्रार्थना प्रभावशाली होती है या किस प्रकार की प्रार्थनाएँ जल्दी सुनी जाती हैं। तो आज हम मनन करेंगे भजन संहिता 102 और उसके सत्रहवें पद पर। यहाँ इस प्रकार से लिखा है, वह लाचार की प्रार्थना की ओर मुँह करता है और उसकी प्रार्थना को तुच्छ नहीं जानता। मित्र, मनन से पहले एक सवाल आपसे पूछना चाहता हूँ। क्या आपको ऐसा लगता है कि आपकी बहुत सारी प्रार्थनाओं का उत्तर अक्सर नहीं मिलता है? या मिलता भी है तो बहुत देर से मिलता है? क्या आप लंबे समय से किसी प्रार्थना के उत्तर मिलने का इंतजार कर रहे हैं? क्या अब आप धीरे-धीरे निराश होने लगे हैं? यदि हाँ, तो निश्चय जानिए आज का मनन निश्चित रूप से आपके लिए है। अभी कुछ दिनों पहले मैं हन्ना के बारे में विचार कर रहा था। उसका वर्णन हमें पहला शमूएल और उसके पहले अध्याय में मिलता है। वचन बताता है कि वह निःसंतान थी, जिसके कारण उसे बहुत सामाजिक अपमान का सामना करना पड़ता था। सामाजिक अपमान तो फिर भी समझ में आता है, लेकिन उसके अपने परिवार में भी उसकी सौत पनिन्ना के ताने उसको लगातार सुनने पड़ते थे। पहला शमूएल एक और उसके छह में वचन बताता है कि उसकी सौत पनिन्ना उसे अत्यंत चिढ़ाकर कुढ़ाती रहती थी। चलिए, ये तो घर की बात हुई, लेकिन सातवां पद ये बताता है कि पनिन्ना उसे तब भी चिढ़ाती थी जब वह यहोवा के भवन में जाती थी। यानी घर में भी अपमान, समाज में भी अपमान, और तो और यहोवा के भवन में भी अपमान। इन बातों का सामना हन्ना कर रही थी। मित्र, यहाँ एक विशेष बात आपसे कहना चाहता हूँ। ऐसा शायद आज हमारे जीवनों में भी हो सकता है। हमें सदा ध्यान देना चाहिए कि यदि कोई दुख का मारा, पीड़ित और आशीषों से वंचित मनुष्य हमें मिले तो उसके बारे में व्यर्थ बातचीत हम न करें। आपको याद होगा कि यीशु एक दिन जब मार्ग में जा रहे थे तो एक अंधा भिखारी मार्ग में जब मिला तो चेलों ने पूछा था, किसने पाप किया था जो ये अंधा जन्मा? मित्र, किसके जीवन में क्या दुख है, क्यों दुख है, उसका पाप है या नहीं है, उसका भूतकाल क्या है, यह जानना या इस आधार पर किसी के बारे में डिस्कस करना और बुरा सोचना और उसे चिढ़ाना हमारा बिजनेस कदापि नहीं होना चाहिए। भजन संहिता 75 और उसके साथ में लिखा है, परंतु परमेश्वर ही न्यायी है, वही एक को घटाता और दूसरे को बढ़ाता है।
मित्र, बहुत ध्यान से सुनिए। कई बार हमारी आशीषें और प्रार्थनाएँ इसीलिए रुक जाती हैं कि हम दूसरों के शाप या दुखों की चर्चा करते हैं, रस ले लेकर उसके बारे में बातचीत करते हैं। ऐसा करना बंद कीजिए। हम सबको ऐसा करना बंद करना चाहिए, क्योंकि परमेश्वर इस बात का बुरा मानता है और हमारी आशीषों को रोक देता है। आइए अब हम हन्ना के जीवन पर विचार करते हैं। वह बहुत पीड़ित थी, उसका दिल टूटा हुआ था। शायद उसने वर्षों वर्षों तक प्रार्थना की होगी, मुझे बच्चा दे, मुझे बच्चा दे, मुझे बच्चा दे, मुझे बच्चा दे, मुझे दे। मित्र, यहाँ जानबूझकर मैंने मुझे बच्चा दे वाक्य को रिपीट किया है। यहाँ ध्यान दीजिए, मुझे दे महत्वपूर्ण हो गया है। कई बार परमेश्वर उन प्रार्थनाओं का उत्तर देने में भी विलंब करता है जिसमें मुझे, मेरा, मैं, मेरे लिए, मुझको जैसा भाव आता है। तो हन्ना प्रार्थना करती रही, बिलखती रही कि मुझे बच्चा दे, मुझे बच्चा दे, लेकिन उत्तर नहीं आया। अब ध्यान से सुनिए कि उसने क्या किया। पहला शमूएल एक और उसके ग्यारह में इस प्रकार से लिखा है, उसने यहोवा से प्रार्थना करके कहा, हे यहोवा, यदि तू अपनी दासी के दुख पर सचमुच दृष्टि करे और मेरी सुधि ले और मुझे भूल ना जाए और अपनी दासी को पुत्र दे, तो मैं उसे जीवन भर के लिए यहोवा को अर्पण कर दूँगी। मित्र, ये बहुत ही प्यारी प्रार्थना है। आज तक हन्ना ने मुझे दे, मुझे दे करके मांगा था, लेकिन अब देखते हैं कि उसने प्रार्थना ही बदल दी। उसने प्रार्थना करने का तरीका ही बदल दिया। उसने अब इस प्रकार से कहा, मुझे दे ताकि मैं तुझे देने पाऊं। मुझे अपने लिए नहीं चाहिए, मुझे खुदा तेरे लिए चाहिए। मित्र, वचन बताता है कि प्रार्थना बदलते ही यहोवा ने उसकी कोख खोल दी और ऐसी खोली कि वचन पहला शमूएल दो और उसके तेईस में बताता है कि हन्ना को बाद में यहोवा ने तीन बेटे और दो बेटियाँ दी। मित्र, यदि प्रार्थना रुक गई है तो आइए प्रार्थना बदल दीजिए और कहिए, परमेश्वर मुझे दे ताकि मैं तुझे दे सकूँ। मुझे अच्छी नौकरी दे ताकि मैं उसके द्वारा तेरी सेवा कर सकूँ। मेरे घर में कलह को दूर कर ताकि हम मिलकर तुझे स्तुति रूपी बलिदान दे सकें। मुझे स्वास्थ्य दे ताकि मैं हाथ पाँव से, धन से और अपने संपूर्ण जीवन से तेरी सेवा कर सकूँ। मित्र, एक बहुत ही महत्वपूर्ण वचन आपको देना चाहता हूँ। वचन बताता है कि यदि हम आशीष पाना चाहते हैं और चंगे होना चाहते हैं तो एक काम करने की जरूरत है। याकूब पाँच सोलह में वचन इस प्रकार से कहता है, आपस में एक दूसरे के सामने अपने अपने पापों को मान लो और फिर एक दूसरे के लिए प्रार्थना करो जिससे चंगे हो जाओ।
तो अभी तक हमने क्या देखा? हमने ये देखा कि अपनी प्रार्थना की सुनवाई के लिए हमें किसी की समस्या पर नंबर वन टिप्पणी नहीं करनी चाहिए। दूसरी बात, यदि प्रार्थना लंबे समय तक सुनी नहीं जा रही है तो प्रार्थना बदल देनी चाहिए। और तीसरी बात, अपने पापों को मानकर एक दूसरे के लिए प्रार्थना करनी चाहिए। मित्र, आइए अब अंतिम बात देखेंगे कि आशीष पाने के लिए हमें कैसी प्रार्थना करनी चाहिए। अय्यूब बयालीस और उसके दस में लिखा है, जब अय्यूब ने अपने मित्रों के लिए प्रार्थना की, तब यहोवा ने उसका सारा दुख दूर किया। मित्र, एक सवाल है, क्या इससे पहले अय्यूब ने अपने दुखों को दूर करने के लिए प्रार्थना नहीं की होगी? अवश्य की होगी, लेकिन उसका दुख तब दूर हुआ जब उसने अपने मित्रों के लिए प्रार्थना की। आइए प्रार्थना करना सीखें, नए तरीके से प्रार्थना करना सीखें, एक दूसरे के लिए प्रार्थना करना सीखें और एक दूसरे को उठाएँ। प्रार्थनाएँ नहीं सुनी जा रही हैं तो प्रार्थनाओं को बदल दें। हम में से हर एक को प्रभु बहुतायत के साथ आशीष देगा। आमीन। और एक बार फिर से आप सबको यीशु मसीह के नाम पर फिर से कहना चाहता हूं, आमीन। बहुतायत के साथ आशीष मिले।